अबराहम लिंकन अमेरिकी इतिहास के सबसे प्रसिध और महत्वपूर्ण राष्ट्रपतियों में से एक थे। किसी भी व्यक्ति के चरित्र और साहस का निर्मान आप उसकी स्वतंत्रता को छीन कर नहीं कर सकते हैं। अगर आप शांती चाहते हैं तो लोग प्रियता से बचें। जो दूसरों की स्वतंत्रता को स्वीकार नहीं कर सकते, उन्हीं भी स्वतंत्र होने का अधिकार नहीं है। स्कूल के एक कमरे में शिक्षा प्राप्त करती एक पीही के सिध्धान्त आने वाली अगली सरकार के सिध्धान्त होंगे। आप जो भी हों, लेकिन हमेशा एक अच्छे इंसान बनने की कोशिश जरूर करें। जूट बोलने वालों के लिए कोई स्मरण शक्ती नहीं होती है। लेकिन अगर आप किसी व्यक्ती के चरित्र को जानना चाहते हैं, तो उसे शक्ती दे दें। भविश्य के बारे में सबसे बढ़िया बात यह है, कि ये एक दिन निश्चित समय पर ही आता है। मैं जीतने के लिए प्रतिबध नहीं हूँ, लेकिन मैं सही और सच्चे होने के लिए प्रतिबध हूँ। हर कोई लंबा जीना चाहता है, पर कोई भी बूढ़ा नहीं होना चाहता। उसे ही आलोचना करने का अधिकार है, जिसके पास मदद करने का दिल है। बोलकर सभी संदेह दूर करने से अच्छा है, कि आप चुप रहकर लोगों द्वारा मूर्क समझे जाएं। मेरा अनुभव रहा है, कि वह लोग जिनमें कोई अवगुन नहीं होता, उनमें गुन भी बहुत कम होते हैं। मैं सिर्फ तयारी करता हूँ, और किसी दिन मेरा मौका आही जाएगा। मैंने हमेशा से यह पाया है, कि कड़ी सजाया न्याय की तुलना में दया ज्यादा मीठे फल देती है। मैं यह नहीं सोचता, कि इश्वर हमारी तरफ है या नहीं। हमारा इश्वर की तरफ होना मेरे लिए सबसे बड़ी बात है। इश्वर हमेशा सही होता है। औरत ही एक मात्र प्राणी है जिससे मैं डरता हूँ भले ही यह जानते हुए भी कि वो मुझे चोट नहीं पहुचाएगी हमेशा ध्यान में रखिए कि आपका सफल होने का संकल्प किसी भी और संकल्प से ज्यादा महत्वपूर्ण है आज से बचकर आप कल की जिम्मेदारी से नहीं बच सकते सुनिश्चित करें कि आपने अपने पैर सही जगह पर रखे हैं फिर मजबूती से वहीं खड़े रहें जब आपको पहचाना न जाएं तो चिंता न करें बलकि पहचान के योग्य बनने का प्रयास करें विवाह न तो स्वर्ध है और नहीं नरक यह केवल शुद्धिकरण है एक खराब कानून को निरस्ट करने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि इसे सकती से लागू किया जाएं कुछ लोगों को बड़ी सफलता मिलती है यह इस बात का प्रमाण है कि दूसरे भी इसे हासिल कर सकते हैं मैं उस आदमी के बारे में ज्यादा नहीं सोचता जो कल की तुलना में आज ज्यादा समझधार नहीं है महत्वकूर्ण सिध्धान्त कठोर हो सकते हैं और अवश्य होने चाहिए मेरी कभी कोई नीती नहीं थी मैंने बस हर दिन अपना सर्वश्रिष्ट प्रदर्शन करने की कोशिश की है किताबें एक आदमी को यह दिखाने का काम करती हैं कि उसके मूल विचार बिलकुल भी नए नहीं है